आपका संबित चौथी लेहर का इंतजार आप लोग कर रहे हैं लेकिन जनता आशिरवाद चौथी बार देगी इसका आधार क्या है इसका उत्तर तो आपने अभी खुद दिया है आपने कहा कि भारतिय जनता पार्टी के पास बहुत बड़ी फैरिस्त है विकास का वो तो सच चुनती है जनता चुनती है तो विकास को ही चुनती है और जिस प्रकार से देखिए on a serious note गुजराट में उत्तर प्रदेश में वही रुमाना जी थी वही संबेत पात्रा और वही मेरी बहन प्रियंका चतुरवेदी ती डिबेट यही होता था किस कारण से भारतिय जनता प आप अप अब तंग को ऐसे ऐसे इस्तमाल करेंगे अच्छा मैंने 35 बोल दिया किया और सोरी सोरी चत्रिस खुछ होता है क्या देखिए 35 35 35 मैंने बार बार ये 35 सब्द का प्रयोग क्यों किया ये बताता हूं आप डिसाइड कर लीजिए 56 चाहिए या 35 चाहिए 56 मतलब स्पश्टता 56 मतलब साहस और 15-35 मतलब confusion आप बताइए confusion चाहिए या स्पफ्टता चाहिए मध्य प्रदेश की जनता को फफ्टता चाहिए confusion नहीं चाहिए प्रियंका जवाब देंगे लेकिन उससे पहले माध्य प्रदेश में तो शिवराभ सिंग चहान है, प्रधान मंतुरी नरेंदर मोधी तो नहीं, छपपन इंच के सीने का जो आप यहाँ पर कंपेरिसन कर रहे हैं, आईए प्रियंका जवाब देंगे, इससे जवाब देंगे अब बहुती हूं, बिल्कुल क्लारिटी है, क्लारिटी देखो इतनी है, कि बगए नियॉते के पाकिस्तान वोई छपपन इंच का सीना बिर्यानी खा कर आजाता है, यह बोलते हैं, छपपन इंच में विश्वास है, है ना, पूरा विश्वास है, भ्रष्टा चार करकर फ बिश्कर्म हो रहे हैं, और इन ही के जो लोग हैं, जो कारियरत हैं मीडिया डिपार्टमेंट में, आज ही उन पर F.I.R. दर्ज हुई है, पॉक्सो आक्ट का मामला लगा है, फरार है, उसी तरीके से जैसे सेंगर जी फरार से उत्तर प्रदेश में, अब आपने बात की हमा आरे पास है लंबी लिस्ट है, इनके आपने इनके लिए कहा भारतिय जनता पार्टी के पार्ट जोजनाओं गोशनाओं की बिलकुल आपने सही कहा, लंबी लिस्ट है गोशनाओं की, ये मुख्य मंत्री गिनिस बुक और वर्ल्ल रेकॉर्ड में आएंगे, कि अपने पां आरे तीन हजार का आंख्रा भी पार कर चुके है, तो हां मैं मैं मानती हूं लंबी लिस्ट है, पर उन घोशनाओं में से कितने इन्होंने काम किये, वो लिस्ट थोड़ी छोटी है, रुमाना जी, शायद पांच इंच या छे इंच की रहेगी, तो वो, जवाब ले लिए? मैं अनसे पूछेंगी जब जवाब दें, एक रिक्वेस्ट है आपसे, कि जो साड़े साथ करोड की मध्यप्रदेश की जनता है, उसका जवाब ले, उनसे पूछें, कि कितना रोजगार आपने बनाया हमारे युवाओं के लिए, आप इंसे पूछें, महिला दुशकर में रिकॉर्ड अपने क्यों कायम पिछले आट साल से रखा है, आप इंसे जरूर पूछेगा कि अर्थ वयवस्ता को तहस्नहस करने का क्या काम किया है, अब इसे ये भी पूछेगा, कि सवर्णेम अध्यप्रदेश करने के बाद आपको समर्द मध्यप्रदेश dobli ऐजरत क्या तो पहले तो बढ़ाई देजे और आज जो प्रियंका च देखियों अब असल्सलेवार ढंक से मैं आपसे जवाब लूगी लिए कि मैंने तो पहले ही उनको जनम दिनी बढ़ाई रॉंगी नीके पहले महीलास तुरक्षा श्रख्षा के मांके अपने कम देखिए कागज प्रियंका जी का नाम बदल के रोमाना ही रख देता हूं के लिए सारा क्वेश्चन वहीं पूछेंगी तुम्हें प्रियंका नहीं आज रोमाना चत्रवेदीन को कहता हूं यह अच्छी बाद आपने कहा कि बदाई देना बिल्कुल जनन दिन है मेरी बहन का तो चोटी बात किसान पूछा नहीं है अभी पूछते के बात प्रांचो सवाल के जवाब पहला आया पाकिस्तान दूसरा बस्ताचार महिला वचन समर्द्ध किसान पूछा नहीं है किसानों की पूछते कहा है? पाकिस्तान पाकिस्तान और चपन इन्च पे सवाल पूछती है कंग्रेस पाटी शिद्धु जी को थोड़ा देखा करो कमर भाजवा कहा है मुझे उसे चूमना है कमर भाजवा कहा है उसे घले लगाना है भारत ने मुझे कुछ भी नहीं दिया है दो दिन में मुझे भारत पाकिस्तान ने दो दे दिया और मुझे सुनने में आ रहा है कि अटाशी ₹跑 कर रहे थें इमरान दिरूपा मुंबई में पानी पी पी कर सुबह से शाम तक सबूत दिखाओ सबूत दिखाओ संदीप दिख्षित जो इनके सदस्य थे पहले पार्लमेंट के सडक के गुंडे हैं ये हमारे आर्मी के चीफ ये भाशा इनकी थी और ये पाकिस्तान की बात करते हैं ब्रस्ताचा पे बाहर हैं पचास हजार करोड रुपए गबन करने के नैशनल हेरालड वाले केस पे और टस्क से मस नहीं हो रहा है इतने बड़े केस में पहली बार देश के सरवोच परिवार जो इनके पार्टी का है वो बेल पे बाहर है चीदांबरम जी रोज जाते हैं जैसे बैंक से इंस्टॉल्मेंट लाते हैं वैसे कोट से जाके इंस्टॉल्मेंट में बेल लेके आते हैं शाची तरूर जी बेल तमाम कांग्रेस पार्टी बेल गाड़ी पे बैठी हुई है दूसरों को देख रही है कि कौन क्या ब्रस्ताचार कर रहा है सूती कपड़े पहन के देश को कैसे लूटना है ये गांधी परिवार में सिखाया है महिला महिलाओं की विशय में राजनिती नहीं होनी चाहिए गुस्सा आता है जिस दिन महिलाओं को साजो समान सजावटी समान कहा जाता है गुस्सा आता है कमलनाज जी तो इसी प्रकार के वेक्ति है वो महिलाओं के प बहुत पढ़ालिखा मानता हूं और एक अच्छा व्यक्ति मानता हूं उन्होंने कमलाज जी की विशय को आगे बढ़ाते हुए कहा कि निर्मला सीता रमन और सुस्मा सुराज ये सजावटी महिलाएं हैं मुझे बहुत अकलीफ हुई भारत के कैबिनेट कमिटी ओन सेक्यूर अच्छा का प्रयोग नहीं करूँ अब आपने कहा कि सम्रुध मध्यप्रदेश की बात आपने कैसी कर ली आप तो पहले स्वरणी मध्यप्रदेश की बात करते थी मैं एक नारा याद दिलाता हूं बंधू आप अपने माता-पिता से पूछना उसके बाद अपने माता-प पहले पहले नहीं बोल पाती थी बाद में सीखकर उन्होंने का गडी भी हटाओ उसके बाद राहुल गांदी गरीभी हटाओ इतना गरीभी हटाओ होने के बाद हमसे सवाल पूछ रहे हैं कि आप शमृध मध्यप्रदेश अरे बीमारु मध्यप्रदेश चोड़के गए बीमारू से जुझारू लड़ने लायक बना जुझारू से सुचारू और उसके बाद सम्रुध्ध मध्यप्रदेश बनाने का काम शिवराज सिंग करेंगे और मैं बोल दू मेरी बहना को आज जनम दिन के दिन माफ करो महराज अब की बार शिवराज ठीक है ठीक है एक गुझार आरा है और अधि बिल्कुल है अच्छे ठोड़िए और कॉंग्रेस आप यह बताईए प्रीयंका आप की रंदी भी बिल्कुल बीज़एपी जासी है मंदिर मंदिर जाएंगे मतलब वोट के लिए हिंदू दिखना क्या कॉंग्रेस के लिए जरूरी है सबसे पहले जो खुद बेल बॉन्ड पे बाहर हो वो बेल की बात ना ही करें तो सब को सुभाएगा कितने की वो जो आपने बड़ा बड़ा सा एक प्रेस कांफरेंस किया था और मैं आज कह दूँ नैशनल एराल्ड करने वाले आज बड़े गौरों से दूसरों को जेल भेज रहे हैं माँ पेटे 5,000 करोड रुपए का अरे कहा है पुलिस आओ रहे मुझे आओ गिरफ्तार करो मैं जेल में रहूंगा और जेल में माँ बेटे का वो हाल करूँगा आप देखना मुझे जेल लेकर जाओ आज ही शो के बाद मुझे जेल लेकर जाओ पुलिस आओ मुझे गिरफ्तार करो जो जवाब और जवाब देही में दिखाते तो आज शायद इतना एंटर्टीन्मे करने की जरूद नहीं होती है मैं बिल्कुल मानती हूं एक सेकिन्द भाई साहब बड़े भाईया है आप आप्ने इतनी सारी बड़ी बड़ी बाते कहीं आपने कहा कि Samrut भारत और Samrut Madhya Pradesh सक्ष्ण मध्यप्रदेश, ये सब, 15 साल के आपके कारेकाल में आप बार-बार बोल रहे हैं, तो आप ये पूरा नहीं कर पाए, तो बार-बार आप अपना दृष्टिहीन पत्र लाए जा रहे हैं, यहां की जनता के सामने, दूसरा सवाल मेरा यहां पे अपने बेल वाले भ गुस्सा आता है, गुस्सा का जवाब भी होता है, आपसे ये थमज में नहीं आ रहा है कि गुस्सा का भाई साहब जवाब तो दीजिए, आज किसान भाई बहन आपसे कुछ सवाल पूछ रहे हैं, उसका जवाब तो दीजिए, जरूर दीजिएगा, वो जवाब देंगे, यहाँ हम किसी भी सवाल से बचते नहीं हैं हम वह पार्टी नहीं हैं जो सिर्फ मन की बात करते रहे buenद की बात सुनते हैं हम वो पार्टी हैं जो अपना मैनिफेस्टो भी जब बनाते हैं, लोगों की बात करकर अपना मैनिफेस्टो बनाते हैं मुझे आप ये बता दीजे, कबसे भारतिय जनता पार्टी को पूर्य देश की जनता ने ठेकेदारी देदी है मेरे हिंदू धर्म को लेकर, आप मुझे बस ये बता दीजे, और मुझे, नहीं मेरे धर्म, ठीक, अगर मेरे आस्था का विशय है, मैं मंदिर जाओ, मैं मस्जि दार्टना प्राघूर आपती है, मैंने ये और भारत धर्म, भारत में असी प्रतीशत ये धर्म है, अगर आप मानती है, तो यही भारतवासी है जिन्होंiggling इतने साल तक कॉंग्रिस पार्टी को सत्ता दी है, ये QUEं पार्टी को उन्होंने तभी भी सत्ता दी, जब इमर्ज जाता है जो 2000 में इंडिया शाइनिंग करती थी वही जाता है अरे बहुत जवाब तो लेज़े जिए आपके सवाल का भी तो 30 सेकंद देजिए अरे भाईया पानी आपके लिए पानी पिलाते हैं और रही बात पोस्टर की पोस्टर हो हमारे मंदर के दर्शन हो मंदर पे जाने के लिए जो पहनावा हो और कहां पे कान से 40 में हम जाते हैं उसको ढंगी बताने वाले और कपड़ों को fancy dress बताने वाले जो तीर स्यात्रा पे जाते हैं उसको हनीमून टूरिजम बताने वाले वो एक ही दल है और वो दल है जो आस्थाओं का खिलवार करता है आस्थाओं के साथ विश्वासगात करता है और ये भारत की जनता भली भाती समझती है इसलिए 2004 हो और 1980 के बाद हमें वापस सत्ता दी हो ये वही देश है और ये वही देश की जनता है जिनके नाम पे ये दूसरों को कोस्ते रहे हैं प्रियंका देखे जो जवाब दे रहे हैं संभित पात्रा अब बड़ा गंभीर मुद्द और जवाब आपको देना है वो ये कि राहुल गांधी को आप कहते है बई चुनावी देखे रोमाना जी ये बड़ा गंभीर मामला है क्योंकि राम मंदिर का विशा जब उठता है तो मन में कुछ होता भी है और गंभीरता आती है इस पांक सो वर्षों से मैं बहुत प्रणाम करता हूं इस भूमी को इस भूमी में खुन कराबा नहीं है इस भूमी में किसी के प्रती वैमनस्य नहीं है 500 वर्षों से हिंदूों ने बहुत ही आस्ता के साथ जहां भगवान राम जन्म हुए उस भूमी के लिए वो लड़ रहे हैं और बहुत शांतिप्रिय तरीके से लड़ रहे हैं और मैं गर्व के साथ कहता हूं कि मैं उस पाटी का एक छोटा सा कार करता हूं जिस पाटी ने भगवान रा हम क्या कर सकते हैं भगवान के हम कुछ नहीं हम चोटी सी पाटी है मगर उस भावना के साथ हम सदैव खड़े रहें 1989 में यहां बहुत बड़े-बड़े पत्रकार बैठे हुए राजकिशोर जी बैठे हैं दिबांग जी बैठे हैं चोटी बात नहीं है यह बहुत बड़े लोग बैठे हैं नहीं दो हजार अठार में आ रहा हूं मैडम मैं आपको दो हजार अठार क्या बीस तक भी जाए लेके जाओंगा अर्थी करवांगा जोड़े बड़े बड़े पत्रकार बड़े पत्रकार बैठे हैं हमारा इतिहास 1989 में हमने संकल्प लिया था पालंपूर के अपने अधिवेशन में कि भगवान राम के लिए आखरी सास तक हम समवेदानिक तरीके से रढ़ेंगे और हमने कभी नहीं प्रशन देता हूं कौन बनाएगा राम मंदिर आपको लगता है सोनिया जी बनाएंगी राम मंदिर जिन्होंने कहा राम डजनॉट एक्जिस्ट राम का कोई और चित्य नहीं है राम कालपनिक है और तो और बीम के ने सोनिया जी के कहने पर क्योंकि उस समय उनका ते हैं म्जाइकर आफूला नहीं हम लेके खड़े हैं इन को मंदिर नहीं बनाएगी सुनिये वह इंदुय को सुनिये-नु कोई की उनकी नहीं मंतिर के विशाय में इतना हाफ-इंच भारती जंता पाटी नहीं आई हम भगवान राम के चरणों के दास हैं और मंदिर के लिए हम खड़े रहेंगे और हां मंदिर बनाएंगे रोक के दिखाओ मंदिर बनाएंगे संवेधानिक तरीके से बनाएंगे खून खराब रहेंगे बहुत बढ़ी प्रियंक आप जवाब देदेना एक बस एक लाइं वो यह कि अगली बार मतलब अब 2019 आने वाला है है ना मैनिफेस्टों जब बनाएंगे तो फिर संवेधान एक तरीका हटा दीजेगा उसमें यह मत लिखिएगा अगली बार वीवल एक्प्लोर ओल पॉसिबिलिटीज अंडर दी कॉंसिटूशन और दी फ्रे बात मैं बोल रहां आज दो-दो हाथ इसी मंच पर हो जाए फैसला इसी मंच पर हो जाए दिखिए इतनी बड़ी नित्री मौजूद है जिनका मैं बहुत समान के साथ कहता हूँ आज इसी मंच पर फैसला हो जाए मैं भारती जन्ता पार्टी का राष्टे प्रवक्ता हूँ मेरी सम्मानित बहन जिनका जनन दिन है वो कांग्रेस पार्टी की राष्टे प्रवक्ता है देखिए मैं बे जिजक एक बात कहूँगा मैं कहूँगा वो जो विवादित धाचा था उसी स्थान पे भगवान रा और वहीं मंदिर बनेगा इतना अगर नहीं बोल सकती हैं तो इनका अधिकार मेरे से प्रस्न पूछने का नहीं है आपका जरूर है क्योंकि आप चौथा स्तंब है और आपका संपूर ना दिकार अब जवाब प्रियंका सबसे पहले मैं यह कहना चाहती हूँ कि हां 500 साल से हम सारे हिंदू और हिंदू से ज़्यादा वो जो लैंड है उसका जो लड़ाई लड़ रहे हैं गोरों से लड़े गोरों के बाद छोड़ने के बाद कोर्ट से भी लड़ाई की भाई साहब एक सेकिन आपके बीचिन आपक को इतिहास सिखा दूँगी मैंडम बताईए हिस्पी टीचर बताईए हैं यह तो वो लोग हैं जो दूसरों की लड़ाई में अपना पैर अड़ा कर उसकी राजनेतिक रोटी सिखते हैं यह वो लोग हैं मुझे आप कोई भी सुप्रीम कोर्ट का ओर दिखा दीजे सुप् आजनेतिक मुद्दा बनाया है और राजनीती करने की कोशिश की है वो यही है मैं आज यहां पर आपके खुले मंज पर यह कहती हूं कि भगवान श्री राम भी कहते होंगे अगर मेरा नाम आप भक्ती में ले रहे हो तो वेलकम है पर शक्ती पाने के लिए ले रहे हो तो बहुत ही दुर्भाग्यपूर है तो यह आप लोग वो हैं 1989 से लेकर अब हम आल्मोस 2019 में आ गए हैं सरकार उसमें करीब-करीब 11 साल इनकी रही है बीच में गिरी बनी 5 साल रुपी तो ताला खुलवाने के लिए आपको इजाते हैं मैं उसका भी श्रे लूंगी मैं सबका श्रे लूंगी इनकी जो असलियत है उसको बाहर और उजागर करने का श्रेवी कोग्रिस पार्टी ही लेगी क्योंकि 11 साल में जो ना कर पाए हो और आए दिन भगवान श्री राम का नाम देते हों सत्ता पाने के लिए और कहकरी मां की तरह उनको बनवास में भेज देते हो सत्ता पाने के बाद वो अगर कोई एक राजनेतिक दल है तो वो ये है ये लोग वो लोग है जो धर्म और आस्था पर राजनीती करते हैं ठीक है प्रियंका कह रही है कि राम नाम में वोट है और मैं अपना सवाल जोड़ दूँ क्योंकि देखे लेट भी आया है आप वोट है अब मध्यप्रदेश में गौमाता वोट दाता देखे में दोनों का उत्तर देता हूं पहला तो इन्होंने कहा कि राम नाम भक्ती के लिए है शक्ती के लिए नहीं मैं कहता हूं राम ही से भक्ती है राम ही से शक्ती है बाईया दोनों भक्ती और शक्ती के मूल ही दूसरा आज अच्छा लग रहा है कि ये राम का नाम भी ले रहे हैं मगर रोमाना जी मैं ABP News से बैठा हूं और आपके साथ बैठा हूं क्यूंकि आप डिबेट भी रोज करती है चार बजे आपका बड़ा फेमस शो आता है आप एक संविधान की सपत आती है आप ये मुझे को ओवर्या संविधान का सपत का के बता जिए जएस दिन राम मंदिर का डिबेट होता है ना उस्दिन आतीक्रेयाइड, करोप से बट्वार्त यानथा पार्टी तो कर रहे हो ये रावन तों चुर्ण निया ऑल कर दों कि लोगों दर्म को रास करने के लिए इनदू को आतंकवादी तक कह दाला वो मंच मैं कभी नहीं बूर सकता हुँ जैपूर का जिस अधीवेशन में ततकालीन प्रधानमंत्री मनमोहन सिंग जी मौझूद थे, बगल में आदर्निय सोनिया जी बैटी थी, उनके बगल में राहुल जी युवराज के रूप में बैटे थे, सिंदे, उससे में सुचील कुमार सिंदे, ततकालीन ग्रहमंत्री थे देश के, वो खड़े होकर कहते ह हिंदू आतंकवादी और ये भारतिय जनता पाटी और सिंग आतंकवादी यों की ट्रेनिंग देती है, प्रियंका जी आप मेरी बहन है, सम्मान से कह रहा हूं, ये श्राप लगा है कॉंग्रेस पार्टी को हिंदूों का, ये ग्रहन लग गया है हिंदूों का, साथ ये याद रखके जाईए, साथ पीढ़ी तक इस श्राप से मुक्ती नहीं है, और चौती बार आप जो हमें रोज शाम को कहती है कि हम अंग्रेजों के साथ युद्ध लड़ रहे थे, मैं हमेशा ये प्रशन पूछता हूं, आप छोड़ दीजिए, मैं तो बोल रहा हूं, और उमाना जी की दादा, मेरे दादा, आपके दादा कहीं न कहीं इंडिया से कोई बिहार से, कोई मुझपरपूर से, कोई यूपी से, कोई उडिशा से लड़ रहा होगा, सब कोई लड़ रहे होंगे, कैसे भी लड़ रहे होंगे, सोनिया जी के दादा, दादी, पापा, मम्मी कौन से जिल्ले से अंग्रेजों के खिलाप लड़ रहते ये मुझे आज आब बता के जाए जिन लोगों के पास 19 वर्षों तक अध्यक्षा के नाते सुनिया जी कारिरत थी जिनके लिए खुद संजय निरुपम जी ने अपने कॉंग्रेस दर्शन में लिखा कि वो मु अजिस्ट और शी बिलॉंग्स टू मुसावलीनी फैमिली वो कहां से अंग्रेजों के खिलाप लोड रही थी ये मुझे आज बताके जाना ऐसे ज़िखा जहांसी किरानी बन के लड रही थी सोनी आज ये रोज शाम को हमें अंग्रेजों के साथ है ये कहना जल्दी बंद क मैं इसे जवाब देती हूँ देखे जैसी मानसिक्ता होती है वैसे ही शब्दों की बयानबाजी होती है मैं अभी भी मध्यप्रिदेश की साड़े साथ करोड की जनता जो सवाल उठा रही है जो आक्रोशित महसूस कर रही है असंतोश महसूस कर रही है उनकी आवाज उठा इन्होंने बाते की परिवार को लेकर, कॉंग्रस पाथी को लेकर श्राब देंगे, ये करिसे वो करिसे अचमू श्राब तो आप लोगों को मिलेगा जो भार बार लोगों की आस्था में खेलेंगे और वो श्राब आपको हर पां साल में की जन्ता ने दिया है रही इन्होंने बात की, राम सेतू की बात की, इन्होंने मिथिकल कैरिक्टर है ये बात की, पार्लिमेंट में और पार्लिमेंट में इन्ही ने जवाब दिया था, के मा सीता मैया एक मिथिकल कैरिक्टर है, एक सेकेन एक मिथिकल कैरिक्टर है, और क्यूं दिया था, क्यूंकि बिहार से एक मांग उठी थी के सीता मां के लिए एक भव्यत मंदिर बनना चाहिए, तो इन्हों ने ही, इन्ही के जो कल्चर मिनिस्टर है, कहा मिथिकल कैरेक्टर है, मैं इनसे इस मंच से पूछना चाहती हूँ, आप महिला, मैं महिला, यहां पर बहुत सारी महिला, आपको म नहीं पता था, अब आप script writer भी बन गए है, script direction भी करने लगए है, dialogues भी लिखने लगए है, all in one बनकर आप रस्तुत हो रहे हैं, यह तो चलिए entertainment industry के लिए बहुत अच्छी बात है, पर news industry के लिए बहुत ही दुर्भागयपूर है, रही बात entertainment की और सजाविटी जिमेदारी क रही बात सजाविटी, मैंने कहा था, मंत्री, जहां पर मंत्री साहिबा, जो सक्षम है, काबल है, और उनके पास सारी जो भी जिमेदारी दी जाएगी, उनको प्रधान मंत्री की विगद्धी दे देंगे, वो भली भाती संभाल सकती है, सुश्मा सुराजी, especially, पर यहां प हैं, और दूसरी बात, आपने हमारे प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी ने करीब 600 विदेशी दौरे तो कर लिए होंगे अपने चार साल की कारेकाल में, 600 यह हजार तो पहुंची गए होंगे, आकरा पार किया होगा, मैं उमीद करती हूँ, उन हजार यात्राओं में, कितनी बार अपने साथ में देश की विदेश मंत्री को लेकर गए होंगे, या उनसे कोई डॉक्यूमेंट साइन करवाया होगा, तब आप बताये, तो वो अंतर होता है भाई साहब और वो मानसिक्ता का अंतर है, एक होता है जिम्मेदारी से, उनको जिम्मेदारी मुक्त करना, ए सजवती पर अाप उस बात पर फूरा मुदता बनाना, जब मुदे हीन होते हैं, दविष्टी हीन होते हैं तो इस तरीका की बाद कर गोड़ियु च्टाव्य को जवाब देता हूँ, मेरा विरोध ही नहीं पहले से एंटर्टेंमेंट बंतर्टें में स्क्रिप्ट के विशह में कांग्रेस पार्टी में सपने में भी नहीं बोलना चाहिए अगर आज राहुल ना होते तो हमारा क्या होता बता कोई टीवी देखता कोई टीवी नहीं देखता बतला ब्लड प्रेशर लोगों के बढ़के रहते हैं थैंक यू रहुत एक सके आप एक छोटी सी बच्ची मेरे लिए हसी का अगर मेरे कारण से छोटी सी बच्ची हस पाती है वैसे डोरेमोन पोकेमोन और पोगो तो राहुल गांदी जी का पर्यावाची शब्द था खेर बाकी मैं विशह पर आता हूं अभी इन्होंने सजावटी विशह पर रखा कि शाम डॉक्टर मनमोहन सिंग था हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री के पोस्ट को दस वर्षों तक आपने साजो सज्जा सम्मान का विशह बना दिया था केवल सजावटी प्रधानमंत्री तूजी हो जाए कोलगेट हो जाए भरस्टाचार हो जाए मनमोहन जी से पूचिए म महिनुकी पता, महिनुकी पता, महिनुकी पता, कुछ पता नहीं क्योंकि सारा कुछ पता दस जन्पत को होता था एक्सिदेंटल प्राइम इंइस्टर किताब किस ने लिखा? भाजपा ने लिखा संजय बारु जो कि खुद मनमोहन जी के मीडिया एडवाईसर थे है एक्सिदेंटल प्राइम इनिस्टर में लिखते हैं शाम भजते ही शाम छे बजते ही पुलक चटर जी जो की कैबिनेट सेक्रेटरी थे वो फाइल खीत के मन मोहन जी के नाक के नीचे से लेके सोनिया जी को देते थे इन्होंने कहा हम कोस्ते हैं एक परिवार को बंधूँ चौधा वर्शों तक प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी जी को भारती जनता पार्टी को जिस प्रकार से कांग्रेस पार्टी ने मौत के सौधागर तू नीच है तू जाके चाय बेच तुझे चपल से मारना चाहिए तू बिच्छू है शिवलिंग के उपर क्या चपल चलाएंगे तू कॉक्रोच है तू यम्राज है तू नीच ज महिश शर्मा जी से सवाल पूछा गया कि मा सीता के प्रूफ के लिए आपको बिहार के उस थान पर खुदाई करनी चाहिए ताकि मा सीता का प्रूफ निके मैं गर्व के साथ कहता हूं हमारे मंत्री ने कहा मा सीता हमारी मा है उसके लिए कोई प्रूफ की अवश्यक्ता नह किसी प्रकार के प्रूफ की अवशक्ता नहीं है कि सीता माती और हुआ करती थी वो है और सदैव रहेगी क्योंकि वो हमारी मा है इनको प्रूफ चाहिए हमें पूफ नहीं चाहिए या आप कोई भी गूगल करके वो प्रश्न और उसका उसकर आप पार्लमेंट का देख सकते ह वसंद्रा जी के खिलाफ राजस्थान में दिया है मानवेंद्र जी ने कहा है वसंद्रा जी तो राजस्थान की नहीं है विवा के कारण राजस्थान से जुड़ गई इसलिए ये नकली है बताइए विवा के कारण राजस्थान से जुड़ गई ये राजस्थानी नहीं ह जिसके पास 19 वर्षों तक सोनिया जी हो बिवाह के कारण हिंदुस्तान से जुड़ी हो उनकी इतनी हिम्मत कि वो हिंदुस्तान की बहु को हिंदुस्तान की बेटी को कहें कि यह हिंदुस्तान की नहीं है संबेट मानवेंद्र अभी बीजेपी से कॉंग्रेस में आये ना ऐसा तो नहीं आपके संसकार शूट नहीं रहें यही तो आप सोनिया गंधी को कहते आएं वहीं उन्होंने संसकार पॉलेट के वसंद्रा पर बाद दिया यह तो बड़ा सहज है अभी आप परसो मेरे से पू लोगा है और कमल नाथ कमल खिलेगा कमल नाथ करें गें तो करेंगे आप नास कोई नाथ नहीं रहेगा आप कमल ही कमल रहेगा अज आप दोसरों बाढ़ी बेकिंग नीज देने के मूट में वो 2020 रामंदर का बता रहे हैं आप कमलनात करना मंदर ये बता देंगे कि राजनीती खत्म हो जाए कि बहन जी जरा संबित पात्राजी के फ्यूचर का सोचिए आज रोंगे आई दिन आई दिन निकी मैं जबूर बात करूंगे कि बहन जी क्या CM चहरा है कॉंगे मैं बहन जी को जवाब दूगी पर जरा हमा आपको जवाब देखा दिया भाई साहब अभी जेल बेल आप उसके बीच में रहिए वो संभालिये आपका चेहरा कमलनात मद्र प्रदेश में आप हमने हमेशा अपने हमेशा अपने प्रसाने की जरूरती नहीं है मैं आपको अंतर अरे बहन जी मुझे जवाब दीजे भा इंगलिश में इंडोर में कहते हैं इंडोर की भासा में ज्यादा लोड मत लो जाकी बिगर गई है सोचलो अच्छा अच्छा दिखाते हैं विकास का काम करते हैं सूट बूट के विकास का चेहरा दिखाते हैं गरीबों की सेवा का कारियरत हैं अमीरों की सेवा का चेहरा द दिखाते हैं इसको किसानों के अधिकार का, काम करते हैं इसको किसानों के अधिकारों के हनन का इसमें लिखाए है। महंगाई है महंगाई purple कर आरेंगे महंगाई की माथ से फ्ोल्व्रों जूँच रहे हूं वह खाल्गे पर काम ‌काम किया बताता है आज भी हमारे बीच में काफी सारी महिलां है अहां पता नहीं कितना सिलिंडर खरीद रही है यह अवर हम लोग जो बॉ इतना अंतर है, तो हम तो काम करते हैं, ये सिर्फ अपने नाम पे वोट गिनते हैं, कमलनाथ के सवाल पर आपने जवाब नहीं दिया, एक मिनित, कमलनाथ, आपने कहा कि कमल खिलेगा, हम काम पे ध्यान देंगे, जी हाँ, अध्यक्षता उनकी है, और कमल का कमाल होगा, मुख अब जवाब दे जीजेगा, लेकिन प्रियंका, आपने इतना फर्क गिनाया, बीजेपी के साथ, कॉंग्रेस का, मेरा सवाल आपसे ये है, कि वो घोशना पत्र जब देखें, तो उसमें रामवन गमन पतियात्रा, गौमूत्र का कमर्शियल प्रड़क्शन, हर पंचायत मे ये जो घोशना पत्र है, ये कॉंग्रेस का घोशना पत्र है, या ये बीजेपी का घोशना पत्र है, मतलब सब कुछ बीजेपी का आपने दे लिया, बस एक RSS अखरता है मत्यप्रदेश में मुझे बड़ा दुख होता है, जब आप कहती है, जो हिंदू धर्म की परंपरा है, जीव जन्तु को सम्मान देना, और जो प्रकृती से आये हुए, सारे जीव जन्तु है, उनका ध्यान देना, वो आप भारतिय जन्ता पाटी के खेमे में डाल देती है, उसे मुझे आपती है भेंजी, और रही बात, यहां पर सारे हमारे वेर मानती हूँ, ज्यादा से जादा अधिकतर हिंदू धर्म के लोग है, वो जानते हैं के प्रकृती का जो नियम है और प्रकृती को भी हम इश्वर की दृष्टी से देखते हैं, वो कहते हैं सब का सम्मान करना है, दो मिनट मुझे देने पड़ेगा, आज अगर इनने दो हजार आज से पहले के चुनावी वादे में रामगवन पत्का वादा किया था, आज अगर इन्होंने पंदरा साल में दे दिया होता तो वो हमें मैनिफेस्टों में डालने की जरूत नहीं पड़ती, आपने की कमी ह तीन, आठ, तेरा, वही कॉंग्रेस है, वही बीजेपी है, वही शिवराज भी है, लेकिन बड़ा सवाल है कि मामा की मुश्किल बढ़ेगी, या फिर कॉंग्रेस जो दावा करेगे, या खुदी कॉंग्रेस अपने दावों में उलच कर रह जाएगी, बहुत बहुत चुक जः जब्वाजी कि जचल सेंगी है, वही क्वंग्रेस अटा में ड्सी अभी है, ले जाएगी है रहल दावा जजिएوقन भी है, या वावा करे भी है, लेकिन बड़ा है, जड़το बटवा में झालवा भी है, जजू तो सम्र्वाओं में प् spor दOUGHएफ़ा है, अर् पकी कॉं